हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to channel CodeHelp. हम पहुंच चुके हैं लेक्चर नंबर 106, 106 पर। यहाँ पर हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हमने देखा कि maximum sum of Non-Adjacent element किस प्रकार आप DP के द्वारा सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है 105, तो आपको पहले वो देखना पड़ेगा, उसके बाद आप ये लेक्चर देखेंगे कि आप हम सेम कॉन्सेप्ट को यूटिलाइज कर रहे होंगे। तो अगर आपने लास्ट वाला लेक्चर देखा है, शायद आपको ये वीडियो देखने की नीड ना पड़े, आप इस क्वेश्चन खुद ही सॉल्व कर पाएँ। तो फटाफट क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन क्या कहता है और फिर आगे बढ़ेंगे। So Mister X is a professional robber planning to rob houses along street. अच्छा जी, each house has a certain amount of money hidden, all houses along the street are arranged in a circle. Okay, तो जितने भी स्ट्रीट के अंदर हाउसेज हैं वो एक सर्कुलर अरेंजमेंट के अंदर है यार, कि ये एक हाउस हो गया, ये एक और हाउस हो गया, कि ये एक हाउस हो गया, फिर एक और हाउस हो गया, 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 इस प्रकार। और मैंने कहा कि ये हाउस नंबर, ये आपका हाउस नंबर 1 है, ये 2 है, आ, ये 2 है, ये 3 है, ये 4 है, ये 5 है, ये 6 है, ये 7 है। तो सारे हाउसेस एक सर्कुलर अरेंजमेंट के अंदर हैं। That means that the first house is the neighbour of the last one. बिल्कुल सही बात है। तो आपका जो फर्स्ट हाउस था वो नेबर हो गया लास्ट हाउस का, बिल्कुल सही बात है। Meanwhile adjacent houses have a security system connected. जो भी एडजेसेंट हाउसेज हैं उनके पास एक सिक्योरिटी सिस्टम है जो कि कनेक्टेड है आपस में। And it will automatically contact the police if two adjacent houses were broken. तो ये कहते हैं अगर आपने दो एडजेसेंट हाउसेज को ब्रोक कर दिया, यानी अगर आपका चोर जो है दो एडजेसेंट हाउसेज में आ गया, लेट्स से इस हाउस में भी चोरी करना चला गया और इस हाउस में भी चला गया, एडजेसेंट साथ वाले नेबर, तो पुलिस को बुला लिया जाएगा। इन शॉर्ट हम क्या चाहते हैं कि हम Non-Adjacent हाउसेज में चोरी करना चाहते हैं, हम Non-Adjacent हाउसेज में चोरी करना चाहते हैं, राइट। तो लास्ट में भी ऐसे कुछ पढ़ा था लास्ट लेक्चर के अंदर कि हम Non-Adjacent नंबर्स को ही इंक्लूड कर रहे थे हमारे टोटल सम के अंदर। यहाँ पर भी कुछ वैसा वैसा ही अब तक तो नजर आ रहा है, आगे जाके देखते हैं क्या होने वाला है। तो इसने कहा you are given an array of non negative integers, important कि आपको नॉन नेगेटिव इंटीजर्स का एक एरे दिया हुआ है, ठीक है, representing the amount of money of each house, जो कि दर्शाता है किस घर में कितना पैसा पड़ा हुआ है। तो task is to return the maximum amount of money. आपको ये बताना है कि आपका जो चोर है मिस्टर एक्स जो है कितना मैक्सिमम मनी बना सकता है। इन शॉर्ट हम ये चाहते हैं कि आपको मैक्सिमम मनी बनाना है, आपको मैक्सिमम मनी बनाना है विद Non-Adjacent हाउसेस। तो ये तो वैसा सेम पीछे वाला क्वेश्चन तो हो गया भैया, पीछे वाला क्वेश्चन तो हो गया। मैंने यहाँ पे एक छोटा सा कैच है। वो छोटा सा कैच क्या है? वो छोटा सा कैच ये है कि यार आपका सब कुछ सेम है, बट अगर ये एग्जांपल मैं आपके सामने ले लूँ कि 9 8 7, अगर ये आपके पास एरे होता और आपको मैक्सिमम सम बनाना होता Non-Adjacent एलिमेंट का, तो आप क्या करते? आप तो फटाफट ये पकड़ लेते कि यार 9 ले लेता हूँ और फिर 7 ले लेता हूँ, तो 9 प्लस 7 16 मेरा आंसर आ जाएगा। बट इस वाले क्वेश्चन के अंदर इसको हम नहीं कर सकते, यहाँ पे हम 9 और 7 नहीं ले सकते, यहाँ पे हमारा आंसर 8 आएगा। क्यों 8 क्यों आएगा भैया? क्योंकि ये आपका फर्स्ट हाउस और ये है आपका लास्ट हाउस, और फर्स्ट और लास्ट हाउस आपस में नेबर हैं। 9 एट सेवन, तो ये आपस में नेबर हैं, एडजेसेंट हाउसेज हैं, तो पुलिस आ जाएगी, राइट। तो एक केस आपको हैंडल करना पड़ेगा बस यहाँ पे। तो आपको क्या समझ में आता है कि क्वेश्चन एग्जैक्टली सेम है आपके maximum sum of Non-Adjacent elements के, ठीक है। बस एक ही कंडीशन एक्स्ट्रा है, वो ये है कि फर्स्ट और लास्ट जो हाउस है वो नेबर है, ये कंडीशन, बस इसको संभालना है और हमारा काम हो गया, बस ये है, बहुत सिंपल। तो फटाफट आंसर सोचने से पहले एक बार अपने स्पॉन्सर्स को शाउट आउट देते हैं, फिर कंटिन्यू करते हैं।
Thanks to them. Coding Ninjas क्या है? It is one of the largest coding education platform जहां पर आप बहुत प्रकार के कोर्सेज दे सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज के अंदर, आप चाहते हैं डेवलपमेंट कर लूँ यार, मशीन लर्निंग कर लूँ, एंड्रॉइड कर लूँ, वेब डेवलपमेंट कर लूँ, सिस्टम डिजाइन कर लूँ, कोर सब्जेक्ट ओ एस डी बी एम एस वगैरह पढ़ लूँ मैं यार, डी एस ए कर लूँ, जावा पाइथन किसी भी लैंग्वेज के अंदर, तो आप यहाँ से वो पेड कोर्सेज ले पाएंगे। सबसे प्यारी चीज़ जो लोग तारीफ करते हैं Coding Ninjas की वो ये कि यहाँ पर one on one doubt resolving support available है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो एक से दो घंटे में रिजॉल्व कर दिया जाएगा। कोर्सेज जो बनाए जाते हैं बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड वे में बनाए जाते हैं कि अगर आप मेहनत डालेंगे तो आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलने वाला है। कोर्स बनाने वाले बंदे ऑलरेडी बड़ी बड़ी कंपनियां फोड़ चुके हैं, तो उसके आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है। लैंग्वेज की अगर बात करें, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको हिंट वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदना है तो अब आप समझदार हैं, आपके पास ये लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, इस पर क्लिक करके आप ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो कि मैक्सिमम है वो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।
तो मुझे समझ में आ गया, मुझे ये समझ में आया कि बस कुछ नहीं करना, लास्ट वाली क्वेश्चन का यूज़ करना है, लास्ट वाले सोल्यूशन का यूज़ करना है, अप्रोच का यूज़ करना है और उसके द्वारा मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लूँगा, ठीक है। एक कंडीशन बस हैंडल करनी है, वो क्या है कि फर्स्ट और लास्ट एलिमेंट मेरे आंसर में नहीं होना चाहिए। जो भी मैं आंसर निकाल के लाता हूँ, जो भी मेरा आंसर में ये हाउस, ये हाउस, ये हाउस, ये हाउस, ये हाउस, उसके अंदर we have to make sure कि अगर फर्स्ट है तो लास्ट ना हो और अगर लास्ट है तो फर्स्ट ना हो। समझ आ गया अप्रोच? अप्रोच ध्यान से देखो, सोचो अभी बहुत आसान सोल्यूशन है इसका, मैं समझा दूंगा आपको। मैं बस ये चाहता हूँ अगर फर्स्ट एलिमेंट मेरे आंसर के अंदर है तो लास्ट एलिमेंट नहीं होना चाहिए, और अगर लास्ट एलिमेंट मेरे आंसर के अंदर है तो फर्स्ट एलिमेंट नहीं होना चाहिए। दोबारा समझते हैं। मैंने बोला कि ये तुम्हारे पास एक एरे है, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, one three two one, one three two, let's say seven ले लिया यहाँ पे मैंने। तो मैंने बोला ये तुम्हारा एक एग्जाम्पल है, ये तुम्हारा एक एग्जाम्पल है, ये तुम्हारा एरे है जी, ठीक है। तो मैंने बोला अगर तुम्हारे आंसर के अंदर वन है तो सेवन नहीं होना चाहिए, और अगर तुम्हारे आंसर के अंदर सेवन है तो वन नहीं होना चाहिए। दोबारा समझते हैं। मैंने बोला कि अगर तुम्हारे आंसर के अंदर वन है तो सेवन नहीं होना चाहिए, राइट। और सेम चीज़ मैंने बोली यहाँ पर भी, और, और सेम चीज़ मैंने बोली यहाँ पर भी, ऐसा कि वन थ्री टू सेवन, और सेम चीज़ मैंने बोली यहाँ पर कि अगर तुम्हारे आंसर के अंदर सेवन है तो वन नहीं होना चाहिए। तो ध्यान से देखो मेरे दोस्त, तुम्हें ये नहीं लगता कि यहाँ पे अगर मैं सिर्फ इतना पार्ट सॉल्व कर लूँ और यहाँ पे अगर सिर्फ मैं इतना पार्ट सॉल्व कर लूँ और दोनों से जो भी आंसर आए, ये आंसर वन देता है, ये आंसर टू देता है, उनका जो भी मैक्स हो वो रिटर्न कर दूँ तो मेरा आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सही। तो मैंने क्या बोला कि आपका जो भी एरे है, आपका जो भी एरे है उसमें अगर आपने फर्स्ट एलिमेंट इंक्लूड कर लिया है तो ऐसा करो, अगर फर्स्ट एलिमेंट इंक्लूड करने वाला केस है जिसमें आप ऐसा पहला केस बनाते हैं जिसमें आपने फर्स्ट एलिमेंट को इंक्लूड कर लिया, ठीक है, तो उस केस में ऐसा करो लास्ट एलिमेंट को स्किप कर दो, लास्ट एलिमेंट को स्किप कर दो, सिर्फ इतने पार्ट का सोल्यूशन निकाल के लाओ, सिर्फ इतने पार्ट का सोल्यूशन निकाल के लाओ, राइट। और एक कैसे होगा जहाँ पे आपने लास्ट एलिमेंट को इंक्लूड कर लिया, जहाँ पे आपने लास्ट एलिमेंट को इंक्लूड कर लिया, ठीक है, ऐसा कुछ इसको इंक्लूड कर लिया, तो यहाँ पर सिर्फ इतने पार्ट का सोल्यूशन निकाल के लाओ, ये आपका सोल्यूशन टू हो गया। और आपको मैक्सिमम सोल्यूशन रिटर्न करना है तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, maximum of solution one comma solution two, इस प्रकार। बहुत सिंपल था, बहुत सिंपल था। हमने बस ये चीज़ देखी कि किसी भी आंसर के अंदर फर्स्ट और लास्ट एक साथ नहीं आ सकते, तो दो केस बन गए। एक आंसर जिसमें फर्स्ट आता हो तो उसमें हमने लास्ट वाले को स्किप कर दिया कि इसको ऐसा करो वेक्टर के अंदर रखो ही मत, जिस वेक्टर में तुम अपना फंक्शन लगाने वाले हो ना, जो maximum sum of Non-Adjacent element में लगाया था, उसमें इसको रखो ही मत, एक सोल्यूशन। और दूसरे वाला अगर तुम लास्ट वाले को रख रहे हो तो फिर फर्स्ट वाले को मत रखना, राइट। तो तुमने एक वेक्टर बना लिया ये वाला जिसके अंदर लास्ट एलिमेंट नहीं पड़ा हुआ, तो तुमने एक वेक्टर ही बना लिया जिसके अंदर लास्ट एलिमेंट नहीं पड़ा हुआ, इसका नाम लेट से मैंने रख दिया फर्स्ट, और तुमने वेक्टर बना लिया ये वाला जिसके अंदर फर्स्ट एलिमेंट नहीं पड़ा हुआ, इसका नाम रख दिया सेकंड। तो आंसर निकाल लोगे इस प्रकार, राइट। तो फटाफट मैं गया और मैं पुराने वाले सोल्यूशन का आंसर निकाल के लाता हूँ जो मैंने लिखा था max sum of Non-Adjacent elements, और यहाँ से मैंने अपना आंसर कॉपी कर लिया जो मैंने लास्ट टाइम लिखा था, ये रहा, आपको लास्ट वीडियो में दिखा हुआ है, मैंने कॉपी करके इसको यहाँ पेस्ट कर दिया, ठीक है। और अब मैं इसको निकला सॉल्व करने के लिए। मैंने बोला बहुत सिंपल है, मैंने बोला बहुत सिंपल है, एक वेक्टर बनाऊंगा, पहले तो इसका साइज ले लेता हूँ, int n is equals to value in house dot size. अच्छा एक चीज़ और, एक चीज़ और, लेट से कि आपका जो साइज़ है वो वन है, तो मेरा आंसर क्या होगा? आपको सिर्फ एक ही घर है चोरी करने के लिए, सिर्फ एक ही घर है चोरी करने के लिए, तो क्या करोगे भैया? एडजस्टमेंट तो है ही नहीं यहाँ पे कोई, सिर्फ एक ही घर है, तो मेरा आंसर क्या होगा? यही तो घर का आंसर होगा, जो भी इसके अंदर मनी पड़ा हुआ वही चोरी करके ले जाऊंगा ना मैं तो। तो ये वाला कैसे से आपने हैंडल कर लिया यहाँ पे, ठीक है, ठीक है, ये कैसे आपने हैंडल कर लिया, बहुत बढ़िया। इसके बाद आपने बोला कि यार मैं ऐसा करूँ दो वेक्टर बना लेता हूँ, एक वेक्टर का नाम रख दिया आपने जी फर्स्ट और एक का नाम रख दिया आपने सेकंड, वेरी गुड। फिर आपने एक लूप चलाता हूँ for int I is equal to zero से लेके एन, ठीक है। भैया फर्स्ट वाला जो वेक्टर है, जो फर्स्ट वाला वेक्टर है उसमें एन माइनस वन इंडेक्स को छोड़ के सारे एलिमेंट आएंगे, ये जीरो इंडेक्स है, ये एन माइनस वन इंडेक्स है, तो ठीक है, अगर तुम्हारा इंडेक्स जो है वो not equal to N minus one है तो उसको फर्स्ट में डाल दो, तो उस एलिमेंट को फर्स्ट में डाल दो, फर्स्ट डॉट पुश बैक, यहाँ पे आपने डाल दिया value in house of I, very good. और भैया जो सेकंड वाला, सेकंड वाला जो वेक्टर आपने बना रखा है उसमें फर्स्ट एलिमेंट नहीं आएगा, यानी जीरो इंडेक्स नहीं आएगा, ठीक है। तो मैंने बोला if I not equal to zero तो ऐसा करो if I not equal to zero तो सेकंड के अंदर डाल दो सेकंड डॉट पुश बैक और यहाँ पर अपना वैल्यू हाउस ऑफ़ आई ठीक है। तो इस पर आपने दो अलग अलग वेक्टर बना लिए। एक वेक्टर के अंदर जो है आपका लास्ट एलिमेंट नहीं है, एक वेक्टर के अंदर आपका फ़र्स्ट एलिमेंट नहीं है। इनको सॉल्व कर लिया हमने हम रिटर्न कर दो, क्या? मैक्स ऑफ़ जो भी आपका फ़ंक्शन है उसको सॉल्व कर दिया, इसमें हमने डाला फ़र्स्ट और इसमें हमने डाला सेकंड तो यहाँ से मेरा आंसर आ जाएगा। ऊपर इसका नाम सॉल्व कर देता हूँ, ठीक है? इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। फटाफट इसके ऊपर रन करके देख लेते हैं चलता है कि नहीं, और फिर आंसर आ जाएगा। सही चल रहा है, सही चल रहा है। एक छोटी सी गलती है इस कोड के अंदर, वो ये कि answer long long int format में रिटर्न होने वाला है, और जब हमने पुराना फ़ंक्शन लिखा था वो इंट के हिसाब से लिखा था, तो हमें उसमें लॉन्ग लॉन्ग इंट अपडेट करना पड़ेगा बस। Long long int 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 long long int, और आई थिंक अब ये बिल्कुल सही चल जाएगा। हमने इसको रन किया, ये आ गया करेक्ट आंसर, और हमने इसको अब सबमिट कर दिया और ये आ गया हमारा करेक्ट आंसर। तो इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है, इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है, और आप देख सकते हैं कितना प्यारा सोल्यूशन है। एक तो पहली बात हमने लास्ट वाले सोल्यूशन का सबसे ऑप्टिमाइज्ड वाली अप्रोच यहाँ पे उठा के कॉपी पेस्ट करी है और उसको यूटिलाइज करके हम सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। ध्यान से अगर देखें टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी लग रही है सोल्यूशन की, भैया ये लूप चल रहा है वन से एन तक, ठीक है, तो यहाँ पे ऑफ़ एन लग गई, फिर आपने ये फंक्शन कॉल मारी है, यहाँ भी ऑफ़ एन लगी है, और आपने ये वाली फंक्शन कॉल मारी, यहाँ भी ऑफ़ एन लगी है, ठीक है। तो मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ओवरऑल क्या हो गई, ओ ऑफ़ एन हो गई। बहुत बढ़िया। और भैया स्पेस कितना लगा इसके अंदर, मैंने बोला जो आपका ये वाला फंक्शन है ये तो कुछ करता नहीं है, ये तो कुछ भी नहीं कर रहा है, इसके अंदर बस आप वेरिएबल ले रहे हो, ऑफ़ वन स्पेस है। पर यहाँ आपने भैया यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पेस ले रखा of n plus of n, तो ठीक है, यहाँ पे स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी ओ ऑफ़ एन हो गई। तो इस प्रकार मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया और बढ़िया सारे टेस्ट केस पास हो गए। जानबूझ के क्वेश्चन लिया गया ताकि पुराने वाले क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को यूज़ किया जा सके, और बहुत आसान है यार DP, अगर आप ध्यान से तो बहुत ईजी चिल सीन्स है। मुझे बताना है आपको समझ में अच्छे से आ चुका हो तो, और मैं बोलूँगा आपके नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, मुझे पता है लेक्चर बहुत छोटा है, तभी जानबूझ के आज के दिन हमने दो लेक्चर अपलोड किए हैं। धन्यवाद।